अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती तो प्लीज उसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलिए, बेल बटन दबाना भी मत बुलिए, ताकि आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा, मेरी हर निव रेसिपी का, सबसे पहले आप देख सकते हैं, चलि आप हम बनाएंगे पासुंदी, पासुंदी बनाने के लिए हमें चाहिए, हाफ लिटर फुल क्रीम दूद, ये तीन कप है दूद, एक कप मिल्क पॉडर, दो बड़े चमच शक्कर, थोड़े से दूद में मैंने 15-20 केसर के धागे भीगो दिये, ये देखिए, आदा चमच चेरोंजी या चारोली चाहिए, आप हम बनाएंगे बासुंदी, पहले आप गया सां कर दीजिए, नान स्टिक पैन ले दीजिए, पहले इसमें दूद डाल दीजिए, दूद को एक बॉइल आने दीजिए, आप देखिए दूद को बॉइल आ चुका है, लेम लो कर दीजिए, अब इसमें आप मिल्क पाउडर डाल दीजिए, आप चाहें तो पहले भी दूद में मिक्स करके डाल सकते हैं, या बाद में भी, लेकिन एक बाद का ध्यान रखिए कि लंप्स नहीं पढ़ने चाहिए, आप चाहें तो इसे विस्क से भी ऐसे मिक्स कर सकते हैं, उससे जरा भी लंप्स नहीं पढ़ेंगे, विस्क के साथ मिक्स करने से यह इंवली मिक्स हो जाता है, यह देखिए आप जरा भी लंप्स नहीं दिखेंगे आपको, और मैं आपको एकदम इजी मैथड और जल्दी बासुंदी बनने का मैथड बता रही हूं, ने तो आपक कि बासुंदी बन जाएगी, क्लेम को मीडियम कर दीजिए और इसे हिलाते रहे हैं, अब आप इसमें शक्कर, सिर्फ इससे हमें थोड़ा गाड़ा ही करना है, नौर्थ इंडियन साइड में रबड़ी भी कहते हैं इसे, लेकिन वो थोड़ी ठिक होती है, बासुंदी ज्यादा ठिक नहीं होती है, यह देखिए, इसमें आप मैंने केसर जो भी गया था दूद में, वो डाल दीजिए, इससे भी मिक्स कर दीजिए, अच्छे से, यह देखिए, यह गाड़ा हो रहा है, थोड़ा और हमें गाड़ा करना है, और इसे हिलाते रहे हैं, फ्लेम आप मीडियम कर सकते हैं, पर इस से हिलाते रहे हैं, लगातार, साइट साइट से भी निकल लिए, यह बहुत ही टेस्टी लगती है, आप कोई भी ओकेशन हो, फेस्टीवल हो, कोई पार्टी हो, और यह आप एक जल से जल बना सकते हैं, मैं बता रही हूं आपको, सिफ पाच मिनिट में, अब आप इसमें सब ड्रेय फ्रूट्स डाल दीजिए, हिलाइची पाउडर, और हमें इसे 2-3 मिनिट पकाना है, यह देखिए कलर भी इसका कितना प्यारा है, केसर डाला है, केसर आप थोड़े से गरम दूद में बिगो के रख दीजिए, उसका फ्लेवर और रंग, अच्छे से मिक्स हो जाता है, इसका रंग कितना अच्छा है, अब इसके उपर आप गार्णिश कर दीजिए, बादम और पिष्टे के साथ, यह बादम मैंने बिगो के रखेते, और उसके स्किन निकाल दीजिए, आप कुछ भी गार्णिश कर सकते काजू बादम जो आपके इच्छा हो, और इससे आप लीजिए, बासुन्दी बन चुकिए, इससे अब आप रूम टेंपरेचर पर ठंड़ा होने दीजिए, उसके बाद आप इसे फ्रिज में एक गंटे के लिए ठंड़ा होने के लिए, और इसे चिल करके आप सव कीजिए, चिल होने के बाद इसे खाईए, इतना टेस्टी लगेगा, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा, ये मैंने आपको इंस्टंट बासुन्दी बताई है, जो सिर्फ 5 मिनिट में बनती है, प्लीस आप ट्राइ कीजिए, और अगर आप लो कर दोги है, इतन आप लो बनताए, जो सिर्फ 5 मिनिya में बनताए में आपको आपको ब्लीए, जो सिर्फ 5 में कीजिए, जो में अजय आपको आपको बनाट ही कैसए ल्कार्ब करोगेगा, और आपको बनतापको चक्थ 6 में बनापको, प्लीए, च už 얼마 семь बनामट कैसे महीं organiseавай humano ह